आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। भारत एक ऐसा नाम है जो विश्व समुदाय पर अपनी अलग पहचान रखता है, वैश्विक स्तर पर अलग पहचान है और ये पहचान आज की नहीं है, ये पहचान प्राचीन है। क्योंकि अगर हम पुराने समय की बात करें तो भारत की तरफ से तमाम ऐसे काम किए गए हैं, भारत में तमाम ऐसे आविष्कार हुए हैं, भारत की तमाम ऐसी देन है जिसके चलते भारत का नाम शुरू से पूजनीय रहा है। तमाम ऐसी गणनाएं हैं, तमाम ऐसे कीर्तिमान हैं, तमाम ऐसे आविष्कार हैं, तमाम ऐसी उपलब्धियां हैं जो ये बताती हैं कि हम वसुधैव कुटुंबकम की भावना को साथ रखते ही रखते हैं। इसके अलावा भारत की एक अलग पहचान है आविष्कारों के मामले में और हमारा देश विश्वगुरु बनने की तरफ जो अग्रसर है उसके पीछे हमारा प्राचीन इतिहास भी रहा है, क्योंकि हम प्राचीन समय में विश्वगुरु थे। तकनीक के मामले में, व्यवस्थाओं के मामले में हम भले ही आज कुछ पिछड़े हुए हैं और ये स्थिति भारत के परतंत्र होने के कारण उपजी, क्योंकि जब भारत गुलाम हुआ, गुलामी लंबे समय तक रहा और जब भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ तब तक भारत में तमाम ऐसा घटनाक्रम हुआ था जिसके चलते भारत में संसाधनों की कमी भी आई थी, जो भारत की जो व्यवस्थाएं थी वो भी कम हो गई थी और जो इकोनॉमी थी वो भी डाउन चली गई थी, जिसके चलते हम आज भी विकासशील देशों की श्रेणी में हैं। पर इसके बावजूद भारत ने हमेशा प्रगति की और तमाम ऐसी बातें हैं जो हमारे देश से जुड़ी हुई हैं और जिनको लेकर हम हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। और ये चर्चाएं इसलिए महत्वपूर्ण हैं क्योंकि इन चर्चाओं के बारे में लोगों का जानना बहुत जरूरी है। भारत, भारत वो देश है, यहाँ पर लोग कहते तो हैं कि हाँ हमने ये किया, हमने ये किया, पर अगर अब उनके प्राचीन स्थिति पे गौर करेंगे तो ऐसे बड़े-बड़े काम जो विश्व में लगातार चर्चा में रहते हैं वो सारे भारत की देन है। विश्व का पहला विश्वविद्यालय तक्षशिला में खुला। विश्व की शल्य चिकित्सा यानी सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी भारत में सुश्रुत ने की थी, महान चिकित्सक सुश्रुत ने, उनके नाम जाता है। और अगर हम सर्जरी की बात करें, जो 400 साल पुरानी सर्जरी जो आज की तकनीक के समय की बात करते हैं, तो आज से 2300 वर्ष पूर्व सुश्रुत ने 3000 से ज़्यादा सर्जरी कर चुके थे और इसमें न्यूरो की सर्जरी भी शामिल है।
ये तो बात होगी सर्जरी की। इसके बाद जो सबसे बड़ी बात है, किसी भी संख्या को, किसी भी युक्ति को, किसी भी चीज के को अगर हम नापते हैं, चाहे वो पैसा हो या व्यवस्था हो या दूरी हो, तो उसमें जीरो की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। तो मैं आपको बता दूं कि जीरो भी भारतीय वैज्ञानिक आर्यभट्ट के द्वारा दिया गया था। वो जीरो जिसके बिना तमाम चीजों की हम कल्पना ही संभव नहीं है। इसके अलावा हम आते हैं दशमलव पर। दशमलव प्रणाली यानी इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, जिससे हम आगे चढ़ते चले जाते हैं, वहां पर दशमलव प्रणाली की महत्वपूर्ण भूमिका है। और वो दशमलव प्रणाली हमारे देश ने ही पूरे विश्व समुदाय को दी है। ये दशमलव प्रणाली हमारे द्वारा ही दी गई है, हमारे भारत के द्वारा ही दी गई है। अगर हम बात करते हैं और तमाम चीजों की, बीजगणित, त्रिकोणमिति, कैलकुलस जैसे बड़े विषयों की, जिनकी उपयोगिता आज भी देखते हैं हम, चाहे युद्ध हो, चाहे नौसेना हो, चाहे वायुसेना हो, चाहे कोई भी सिविल का वर्क हो, चाहे कोई भी गणित गणित से संबंधित वर्क हो, वहां पर बीजगणित, अंकगणित और त्रिकोणमिति और कैलकुलस की व्यवस्था जरूर पड़ती है। और ये व्यवस्था भी विश्व समुदाय को भारत ने दी है। उसके बाद आते हैं, कहा जाता है कि गुरुत्वाकर्षण की शक्ति का जो सिद्धांत है बहुत महत्वपूर्ण है। बिल्कुल सही बात है, हर एक ग्रह की अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति है और गुरुत्वाकर्षण शक्ति के तहत वो चीजों को अपनी तरफ खींचता है। पृथ्वी की भी गुरुत्वाकर्षण शक्ति है और ये सिद्धांत जो है वो भी बताया गया था, गुरुत्वाकर्षण शक्ति भी बताई गई थी। ये भी बताने वाला कौन थे? भारतीय थे। इसके अलावा शतरंज की खोज की बात करें तो शतरंज की खोज ही भारत में हुई। इसके अलावा बात करें तो तमाम ऐसे आविष्कार हैं जिनकी अगर हम बात करते हैं, जिनकी अगर हम तह में जाएंगे, जिनकी जानकारी प्राप्त करेंगे, तो ये सारे जो व्यवस्थाएं हैं वो भारतीय व्यवस्था से निकले हुए हैं। मैंने आपको बताया विश्वविद्यालय भारत ने दिया, तक्षशिला विश्वविद्यालय विश्व का पहला विश्वविद्यालय है। उसके बाद अगर हम चर्चा करते हैं संस्कृत की, तो विश्व की सबसे प्राचीन भाषा संस्कृत है और समस्त भारतीय भाषाओं की जननी है। यहाँ तक कि यूरोपीय कई भाषाएं संस्कृत से ही निकली हैं। पाई की मूल्य की गणना करें तो पाई की मूल्य की गणना भी भारत से शुरू हुई। भारत में ही शून्य शुरू हुआ, भारत में ही दशमलव शुरू हुआ। बीजगणित, त्रिकोणमिति, कैलकुलस की खोज भारत में हुई। जीरो की खोज आर्यभट्ट ने की। और भारत ही वो विश्व गुरु है, भारत ही वो देश है जिसने विश्व समुदाय को योग और आयुर्वेद दिया, जो सबसे पुरानी चिकित्सा पद्धति है। इसके बाद अगर खगोल विज्ञान की बात करें तो संपूर्ण विश्व को खगोल विज्ञान देने वाला भी भारत ही है।
और विश्व की जनसंख्या गणना ये भी भारत के द्वारा लाई गई है। गुरुत्वाकर्षण शक्ति भी भारत के द्वारा आविष्कारित की गई है। शतरंज खेल का आविष्कार ही भारत में हुआ और यहाँ तक कि सिंध नदी में ही पहले जहाज को चलाया गया, ये बात सन 600 ईस्वी की है। रेडियो प्रसारण की तकनीक की बात करें, हालाँकि रेडियो का जनक जो है वो मार्कोनी को कहा जाता है, पर यह भी कहा जाता है कि जगदीश चंद्र बसु ने अपनी एक रिपोर्ट बनाई थी, उस रिपोर्ट को पाकर ही मार्कोनी ने उस रिपोर्ट पर काम किया और उसी रिपोर्ट पर आगे बढ़ते हुए उन्होंने रेडियो को बनाया और, और साथ ही साथ उस उपलब्धि को बढ़ाते हुए उन्होंने रेडियो का आविष्कार किया। हालाँकि उसका जो तथ्य था, उसकी जो रिपोर्ट थी, जो उसके सूत्र थे, वो जगदीश चंद्र बसु के द्वारा दिए गए थे। और कहा जाता है कि रेडियो जो तरंगों की जो व्यवस्था है, क्योंकि तरंगों पे रेडियो काम करता है, वो तरंगों का सिद्धांत भी हमारे महान वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु ने दिया था। हालाँकि अब मार्कोनी को कहते हैं कि मार्कोनी बनाया था, उनके नोट्स को पढ़ के, उनके जो व्यवस्थाओं को पढ़ के उन्होंने बनाया था, इसे मार्कोनी जनक कहा जाता है। और मार्कोनी को इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया गया, पर उसके सही हकदार जगदीश चंद्र बसु थे। अभी आपने देखा कि एक उपलब्धि हमारे साथ और जुड़ी है, और वो उपलब्धि है वैक्सीन। हमने अपने देश की स्वयं की वैक्सीन बनाई और कोविड जैसी महामारी, कोरोना जैसी वैश्विक महामारी, जिसमें देश पूरे विश्व भर में 20 लाख से ज्यादा लोग मारे गए, उस बीमारी में भी भारत की द्वारा स्वनिर्मित वैक्सीन उपयोगिता में आई और हमारे देश में लगातार वैक्सीनेशन हो रहा है। और वैक्सीनेशन की बात करें तो वैक्सीनेशन के मामले में हमने विश्व में कीर्तिमान बनाया है, इतनी तेजी से वैक्सीनेशन हुआ है और सभी राज्यों में। और यहाँ तक कि वैक्सीनेशन की बात करें तो हमारे यहाँ की बनाई हुई स्वनिर्मित वैक्सीन इस समय आपके विदेशों में भी जा रही है। क्या कोवैक्सीन बात करें, कोविड वैक्सीन बात करें, क्योंकि हम शुरू से तमाम ऐसी चीजों के जनक रहे हैं और हमने विश्व समुदाय को कभी भी जरूरत पड़ी है तो हमारे द्वारा तमाम ऐसी चीजें हैं जो ईजाद की गई है। अगर हम परमाणु सिद्धांत की बात करें तो परमाणु सिद्धांत के जनक को डाल्टन कहा जाता है कि डाल्टन ने ही परमाणु सिद्धांत दिया, जो आज परमाणु गतिविधियाँ है, परमाणु ऊर्जा है, परमाणु सेक्टर है और परमाणु बम है, तमाम जैसी चीजें हैं जो कि परमाणु व्यवस्थाओं से जुड़ी हुई हैं, वो सारा कोई सिद्धांत के जो देने वाले थे वो डाल्टन थे। पर मैं आपको बता दूँ कि प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक कणाद ने आज से बहुत पहले परमाणु सिद्धांत दे दिया था और अपनी प्रतिलिपि में उन्होंने लिखा भी है। तो ऐसा नहीं है कि केवल डाल्टन ही परमाणु सिद्धांत लेके आए, हमारे महान वैज्ञानिकों ने पहले ही, जो कणाद थे उन्होंने पहले ही परमाणु सिद्धांत दे दिया था।
इसके अलावा जो हम बात करने वाले वो बात करने वाले योग की। योग जिस और आयुर्वेद, ये प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति है और इस पद्धति को शुरुआत करने वाले भारत के ही रहे। हमारे पुराने ऋषि मुनि महर्षि थे, वो प्राकृतिक उपचार करते थे। धन्वंतरी, चरक और सुश्रुत, जो कि लगातार आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धतियों से इलाज करते थे। तो मैंने आपको बताया कि आज से तेईस सौ इस वर्ष पूर्व जो सुश्रुत थे, जो कि शल्य चिकित्सा के जिनको जनक कहा जाता है, वो तीन हजार से ज्यादा शल्य चिकित्सा की सर्जरी कर चुके थे, प्लास्टिक सर्जरी कर चुके थे, जिसमें दिमाग की और पेट की और हृदय की सर्जरी भी शामिल है। तो आप समझ सकते हैं कि आज के तकनीक से 2800 साल पुरानी तकनीक भी हम देने वाले थे। जो प्लास्टिक चिकित्सा पद्धति, प्लास्टिक सर्जरी जो आज विधा चल रही है, जिस पर तमाम तरह के लोग बातें करते हैं और तमाम तरह के अपने आप को उपलब्धि बनाते हैं, वो चिकित्सा पद्धति भारत में आज से 2800 साल पुरानी पहले हो चुकी है। और भारत के महान चिकित्सक सुश्रुत द्वारा तीन हजार से ज़्यादा सर्जरी की गई थी। ये इतिहास है। ये इतिहास इसलिए आपको बता रहा हूं कि जानकारी होनी चाहिए कि हमारे देश में इन चीजों पे कितना काम किया गया। जो आज तकनीक की, जो आज तकनीक की बात हम करते हैं, वो तकनीक आज से बहुत पहले ईजाद हो चुकी थी। जिन तकनीकों की हम ये कहते हैं कि उन तकनीक पे हमने बहुत काम किया है, विश्व समुदाय बोलता है तकनीक पे हमने बेहतर काम किया है, तो आपको बता दूं वो तकनीक बहुत पहले ईजाद हो चुकी थी। बहुत पहले प्लास्टिक सर्जरी भी होती थी और बहुत पहले और काम भी होते थे जो कि चिकित्सा पद्धति जुड़े हुए होते थे। गुरुत्वाकर्षण की खोज माने जो हमारे प्रसिद्ध गणितज्ञ थे, खगोल शास्त्री थे, भास्कराचार्य, उन्होंने की थी। और सबसे बड़ी बात है कि जो हमारा देश है वो तमाम तरह की प्राचीन सभ्यताओं की देन है। सिंधु घाटी सभ्यता, ये भी सभ्यता थी। हड़प्पा मोहनजोदड़ो की सभ्यता, ये भी सभ्यता थी। और ये सभ्यता हमारे हमारे देश के द्वारा दी गई है। गणित का आधार यानी शून्य होता है, इसकी खोज भी भारत में की गई थी। और आर्यभट्ट पहले व्यक्ति थे जिन्होंने जीरो का संकेत दिया था, वो यानी गोल। उसके बाद तमाम तरह की गणितीय क्रिया प्रतिक्रियाओं में, तरीकों में जीरो का उपयोग होने लगा। मैंने आपको बताया दशमलव प्रणाली, वो भी दी गई थी। उसके अलावा जो बाइनरी संख्याएं हैं वो भी हमारे भारतीय द्वारा दी गई थी। मैंने आपको बताया कि परमाणु अपवाद है, वो भी जो एक सिद्धांत है वो भी हमारे प्रसिद्ध वैज्ञानिक कणाद दे चुके थे, वो पहले ही परमाणु थ्योरी बना चुके थे। इसके अलावा एक बात और अलग है कि भारत ही पहला देश था जिन्होंने जिसने आसवन विधि से विश्व को जिंक को गलाना सिखाया।
जिंक एक ऐसी धातु है जिसको गलाना संभव नहीं है, पर हमारी प्राकृतिक और प्राचीन रसायन विज्ञान में एक व्यवस्था को विकसित किया और प्राचीन पारसियों ने जिंक ऑक्साइड को एक खुली भट्टी में तोड़ने का प्रयास किया था, लेकिन नाकाम रहे। और पर उसके बावजूद आसवन विधि से जिंक को गलाना भारत ने सिखाया और भारत की एक खोज थी। और आज भी राजस्थान की तिरी घाटी में स्थित जावर दुनिया का पहला ऐसा केंद्र है जहां पर प्राचीन जिंक स्मेल्टिंग स्थल है, जहां पर जिंक को गलाया जाता है। आयुर्वेद की बात मैंने आपको बताई। और युद्ध में अमूमन मिसाइल का हम प्रयोग करते हैं, रॉकेट का प्रयोग करते हैं और बताते हैं किस तरह से रॉकेट काम करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि रॉकेट का इतिहास भी बता दें कि रॉकेट को अस्त्र के रूप में उपयोग किया जाता था। और ये रॉकेट आज से जब काफ़ी समय पूर्व जब अंग्रेजों का शासनकाल था, उस समय मैसूर के एक सुल्तान थे, टीपू सुल्तान जिनको कहा जाता है, उन्होंने अंग्रेजों की सेना से लोहा लेते समय इन रॉकेट का आविष्कार किया। उनके द्वारा ये रॉकेट पद्धति लाई गई थी और रॉकेट के माध्यम से अंग्रेजों के ऊपर वो रॉकेट के माध्यम से हमला करते थे और अंग्रेजों को उस कारण टीपू सुल्तान से कई बार युद्ध में हार का सामना करना पड़ा। संस्कृत मैंने आपको बताया भाषा, संस्कृत भाषा हमारी कई भाषाओं की जननी है, भारतीय भाषाओं की जननी है। इसके अलावा तमाम तरह की यूरोपीय भाषा संस्कृत भाषा से निकली हुई है। रेडियो मैंने आपको बताया, मैंने जीरो की बात आपको बताई, मैंने वैक्सीन की बात आपको बताई, मैंने दशमलव की बात आपको बताई और अंकगणित, ज्यामिति, त्रिकोणमिति, कैलकुलस जैसी गणित की महत्वपूर्ण जानकारियां, गणित के महत्वपूर्ण आधार जिन पर पूरी पूरी व्यवस्थाएं, चाहे वो गणितीय हो, चाहे मिसाइल सिस्टम हो, चाहे सिविल सिस्टम हो, चाहे गणना हो और चाहे आविष्कार हो, चाहे तकनीकी हो, सब जुड़े हुए हैं। वो भी देने वाली हमारी देश की ही उत्पत्ति थी। हमारे देश में ही तमाम तरह के उत्पाद बने, हमारे देश में ही तमाम तरह के आविष्कार बने। भले ही विश्व परिषद से बोलता रहे कि हम इनके आविष्कारक हैं, पर अगर उन आविष्कारों की बात मानते हैं तो उन आविष्कारक के पीछे भारतीय मूल ही था, उसके पीछे भारतीय ही थे। रक्त परिसंचरण तंत्र यानी ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम, इसकी खोज भी भारतीय ने की, डॉक्टर हरगोविंद खुराना, उनके लिए इसको नोबेल ही दिया गया। तो तमाम तरह की ऐसी जो खोज थी वो भारत द्वारा की गई। इसी मैंने जो आज हमारा कार्यक्रम था उसका नाम आविष्कारों का प्रणेता भारत रखा गया। इसी रखा गया कि लोग समझें कि हम उस भारत में रहते हैं जिस भारत ने कुछ बेहतर करके दिया है, विश्व समुदाय को कुछ, कुछ ऐसी चीजें दी हैं जो कि बेहतर है, जो कि आज भी चली आ रही हैं। इनमें से कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो आज प्रचलित ना हो।
चाहे आप भाषा की बात मानते हो, चाहे आप ज़ीरो की बात मानते हो, चाहे आप दशमलव की प्रणाली की बात मानते हो, चाहे आप त्रिकोणमिति, ज्यामिति, गणित और कैलकुलस की बात मानते हो, चाहे आप शतरंज की, की खेल की बात मानते हो, चाहे आप दशमलव प्रणाली की बात मानते हो, चाहे आप योग और आयुर्वेद की बात मानते हो, चाहे आप परमाणु सिद्धांत की बात मानते हो, सारे सिद्धांत विश्व समुदाय को भारत ने दिए। और ऐसे अनुसंधान दिए, ऐसे आविष्कार दिए जो आज भी लगातार उपयोग में लाए जा रहे हैं। दशमलव प्रणाली, पाई की तुलना, पाई की समाधान और पाई की गणना, दशमलव प्रणाली, ट्रिग्नोमेट्री, ज्यामेट्री, अंकगणित, बीजगणित, कैलकुलस और ज़ीरो के बिना गणितीय सिद्धांत की हम तुलना ही नहीं कर सकते। कोई भी प्रमेय, कोई भी सिद्धांत, कोई भी बड़ा सवाल, कोई भी बड़ी तकनीक इन सारी व्यवस्थाओं के बिना संभव ही नहीं है। तो ये जो व्यवस्थाएँ हैं, ये जो आविष्कार है, ये जो प्रणाली है और ये जो व्यवस्था है, ये देने वाला हमारा देश यानी हमारा भारत है। परमाणु सिद्धांत जिस पे बड़े बड़े नाभिकीय रिएक्टर काम कर रहे हैं, जिस पे बड़ी बड़ी संसाधन काम कर रहे हैं, जिस पे बड़ी बड़ी तकनीक काम कर रही है, वो भी देने वाले हमारे भारतीय वैज्ञानिक कणाद थे। जिस सर्जरी के तहत आज न्यूरो सर्जरी होती है, पेट की सर्जरी होती है, हृदय की सर्जरी होती है, वो सर्जरी देने वाले भी हमारे महान चिकित्सक सुश्रुत थे, हमारे महान चिकित्सक भगवान धन्वंतरी थे, हमारे महान चिकित्सक चरक थे। ये उन्हीं की चिकित्सा के मूल आधार थे, मूल आधार और सिद्धांत है जिस पर लगातार जो विश्व परिदृश्य है, विश्व समुदाय है, वो काम कर रहा है। जो ऑपरेशन हम आज देखते हैं, जिस ऑपरेशन के लिए बड़े बड़े जर्नल छपते हैं, जिस ऑपरेशन के लिए बड़े बड़े नोबेल पुरस्कार मिलते हैं, वो ऑपरेशन हमारे यहाँ के वैज्ञानिक आज से तीन हज़ार साल पुराने कर चुके थे। ये भारत का इतिहास है। आज हम विश्वविद्यालयों की गणना करते हैं, विश्वविद्यालयों की बात करते हैं, और ये विश्वविद्यालय देश, विश्व का पहला विश्वविद्यालय तक्षशिला में खोला गया। तब किसी अन्य यूरोपियन कंट्री ऐसा कंट्री में विश्वविद्यालय नहीं था, तब केवल और केवल एक विश्वविद्यालय खोला गया था। वो पहला विश्वविद्यालय विश्व का था, वो था तक्षशिला विश्वविद्यालय। ये भारत की उपलब्धि है, ये हमारे देश की उपलब्धि है। हमने तमाम ऐसे सिद्धांत दिए और तमाम ऐसे काम किए और तमाम ऐसे आविष्कार किए जिसके लिए विश्व समुदाय हमारा आज भी अनुसरण करता है। भले ही तकनीक के मामले में परतंत्रता के कारण हम आज तमाम चीजों में पीछे हो गए। हम आज भी विकसित देशों, विकासशील देशों की श्रेणी में हैं। हम आज भी अभी तक विकसित नहीं हो पाए हैं क्योंकि हम दशकों, सालों, सदियों, शताब्दियों हम गुलाम रहे, हम परतंत्र रहे और जब हमने परतंत्रता की बेड़ी तोड़ी है उसके बाद लगातार हम हर स्थिति पे आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और वो दिन दूर नहीं होगा कि जब भारत विश्वगुरु बन के दिखाएगा। क्योंकि आज अगर हम विश्वगुरु बनने की बात करते हैं तो आप देखेंगे कि विश्व परिदृश्य में अगर सबसे ज्यादा इंजीनियर और सबसे ज्यादा डॉक्टर निकलते हैं तो वो भारतीय मूल के होते हैं या भारतीय होते हैं। विश्व में अभी भी कहीं आविष्कार बड़ा होता है और आप जानकारी करेंगे तो आविष्कार क्या भारतीय मूल का होगा या किसी भारतीय द्वारा किया गया होगा। विश्व में अगर सबसे बड़ी सेनाओं में गिनती करेंगे तो आज भी भारत की सेना नंबर दो पर आती है, भारतीय सेना। चीन की मुक्ति सेना के बाद हमारी भारतीय सेना आज विश्व की नंबर दूसरी सेना है। और आज तमाम ऐसी चीजें हैं जिन पर हम विश्व में सर्वोच्च हैं। चाहे चावल उत्पादन की बात करें और चाहे चीनी उत्पादन की बात करें और चाहे तमाम ऐसी औषधियों की बात करें जिस पर कोई विश्व का देश हमारा सानी नहीं है। हम तब भी प्राचीन भारत में विश्वगुरु थे और आने वाले समय में भी विश्वगुरु बनेंगे। बस हमारे देश का एक एक नागरिक हमारी उपलब्धि को समझे, हमारे समझे और अपने आप पे गर्व करे कि हम भारतीय हैं। क्योंकि भारतीय होना अपने आप में एक बड़ा रोमांच है, एक अपना बड़ा बड़ा पद है और ये अपने आप में बहुत बड़ी एक प्रतिष्ठा है कि हम भारतीय हैं। क्योंकि आज भी हम हाथ जोड़ के प्रणाम करते हैं, क्योंकि हमारी संस्कृति यह बताती है कि हमें हमेशा दूसरों का सम्मान करना चाहिए, कभी किसी को अपने से छोटा नहीं समझना चाहिए। इसी मानसिकता के साथ, इसी संस्कृति के साथ, इसी नैतिक मूल्यों के साथ हमेशा आगे बढ़ते रहे हैं और आगे बढ़ेंगे। और जो उपलब्धियां प्राचीन भारत ने हमारे हमको बताई हैं और प्राचीन भारत ने पूरे विश्व समुदाय को दी है, आने वाले समय में भी हम इसी तरह की तमाम उपलब्धियां विश्व समुदाय को देंगे, जिससे विश्व कल्याण होगा और विश्व मंगल होगा। जैसे कि कोरोना के समय में हमने वैक्सीन दी और तमाम ऐसी चीजें दी, दुनिया को सिखाया। हमने आज योग दिवस मनाना भी सिखाया, हमने आयुर्वेदिक सिखाया, हमने ये बताया कि कोरोना से अगर एलोपैथिक काम नहीं कर रही है तो कोरोना में आपका आयुर्वेदिक काम करेगा। और जिन्होंने जिन्होंने आयुर्वेदिक पद्धति को अपनाया, जिन जिन ने काढ़े का सेवन किया, जिन जिन ने प्राकृतिक चिकित्सा विधि को अपनाया, वो लोग कोरोना जैसी महामारी को हराने में सफल हुए। तो ये हमारा भारत है और भारत में तमाम ऐसे आविष्कार हैं जो प्राचीन भारत में भी होते आए हैं और आगे भी होंगे, क्योंकि हम हमेशा बोलते हैं कि वीर भोग्य वसुंधरा, जो भारत भारत है वो वीर वीरों की जननी है, आविष्कारों की जननी है और हमेशा से ही एक बेहतर कल का सपना सोचते हैं और विश्व को हमेशा एक कल्याण की भावना से उनके लिए ऐसे आविष्कार की व्यवस्था करते हैं जिससे पूरे विश्व समुदाय को लाभ मिले और हर जगह खुशी और प्रेम का माहौल रहे। साथ ही साथ तकनीक के मामले में भी हम लगातार आगे बढ़ रहे हैं और वो दिन दूर नहीं होगा जब हम विश्व को तमाम ऐसी चीज़ें देंगे जो कि इस विश्व में शांति और सुरक्षा व्यवस्था को अच्छा बना रखेगा। क्योंकि आध्यात्मिक गुरु बनना भी बहुत ज़रूरी है, विश्व गुरु बनना भी बहुत ज़रूरी है और तकनीकी रूप से भी दुनिया को अपना साहस, अपनी प्रतिष्ठा और अपना कद दिखाना भी आवश्यक है। हमने कभी अपने किसी देश के ऊपर कोई ज़बरदस्ती नहीं की, कभी कोई अहम नहीं दिखाया और हमेशा ये बात को लेते गए हैं कि अगर हमने दिया है तो हमेशा देंगे। और आ, पहले भी आविष्कार किए हैं, पहले भी तमाम तरह के अनुसंधान किए हैं और आगे भी करते रहेंगे, क्योंकि भारत ने हमेशा वसुधैव कुटुंबकम की भावना का सम्मान किया है। उसी सम्मान के चलते हम हमेशा विश्व समुदाय को अपना भाई मानते हैं, अपना मानते हैं, इसी भावना के साथ। तो आज की नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।